नमस्कार, welcome my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम आपको लेके आए हैं रामायण, जो Ram की जीवन कथा है उससे संबंधित कुछ प्रश्न इस वीडियो में आप देखेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को फुल वॉच करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि जब भी वीडियो अपलोड हो तो उसकी जानकारी आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। वीडियो को लाइक करना और वीडियो अधिक से अधिक साथियों के लिए शेयर करना। तो करते हैं प्रारंभ, चलते हैं पहला प्रश्न देखते हैं हम क्या है कि Ram के पिता का क्या नाम था। ऑप्शन हमारे पास है राजा दशरथ और बी राजा जनक। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए सही है। Ram के जो पिता थे उनका नाम था राजा दशरथ। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। Ram की माता का क्या नाम था? ऑप्शन हमारे पास देखेंगे तो ए है कैकेयी और बी है कौशल्या। तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन बी सही है, Ram की माता का नाम कौशल्या था। क्वेश्चन नंबर थ्री, Ram के छोटे भाई का क्या नाम था? Option A Bharat, option B Lakshman. इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन बी सही है, Ram के छोटे भाई का नाम लक्ष्मण था। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, Ram के साथ वन कौन कौन गया था? जब Ram चौदह वर्ष के लिए वनवास गए थे तो उनके साथ कौन कौन था? ऑप्शन ए भरत लक्ष्मण या फिर ऑप्शन बी लक्ष्मण sita. तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन बी सही है, Ram के साथ वन के लिए लक्ष्मण उनके छोटे भाई और sita उनकी पत्नी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, Ram के गुरु का नाम बताओ। ऑप्शन हमारे पास ए है विश्वामित्र, ऑप्शन बी वाल्मीकि। तो इनमें जो Ram के गुरु थे वो ऑप्शन ए सही है, विश्वामित्र थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, रामचरितमानस के रचयिता कौन थे जिसमें Ram की जीवन लीला का वर्णन किया गया है? तो ऑप्शन ए देखेंगे तुलसीदास तुलसीदास या फिर बी देखेंगे सूरदास। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो ऑप्शन ए सही है, तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, रामायण के रचयिता कौन है? तुलसीदास या फिर वी वाल्मीकि। तो एक रामायण अलग रचना है और रामचरितमानस का अलग रचना है, दोनों में Ram के ही जीवन से संबंधित कहानी है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो ऑप्शन बी सही है, वाल्मीकि। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, sita के पिता का क्या नाम था? ऑप्शन ए राजा जनक, ऑप्शन बी Ravan. इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन ए सही है, sita के पिता का नाम राजा जनक था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, sita की माता का क्या नाम था? तो option A Kaikeyi, option B Sunaina. ठीक है, तो sita माता की जो माता थी वो ऑप्शन बी सही है, इसमें सुनयना नाम था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हनुमान जी के पिता का क्या नाम था जो रामायण में राम का साथ दिया था उन्होंने? Option A Kesari, option B Vali. तो हनुमान जी के पिता का जो नाम था वो था ऑप्शन ए केसरी, इसलिए इन्हें केसरी नंदन भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हनुमान जी की माता का क्या नाम था? तो option A Anjani, option B Ahilya. तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन ए सही है। हनुमान जी की माता का नाम अंजनी था, इन्हें अंजनी पुत्र भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, रावण के पिता का क्या नाम था? Option A Rishi Vishwashrava, option B Rishi Durvasa. तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन ए सही है, रावण के पिता का नाम ऋषि विश्वश्रवा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, रावण की माता का क्या नाम था? Option A Kunti, option B Kaikesi. इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन बी सही है, रावण की माता का नाम कैकसी था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, रावण की पत्नी का क्या नाम था? Option A Mandodari, option B Sulochana. इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन ए सही है, रावण की पत्नी का नाम मंदोदरी था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, रावण का निवास स्थान बताओ, रावण कहाँ के रहने वाले थे? तो option A Sri Lanka, option B Ayodhya. तो यहाँ रावण का जो निवास था तो वो था ऑप्शन ए सही है श्रीलंका में, और राम का निवास जो था वो था बी ऑप्शन सही है अयोध्या में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मेघनाथ किसका पुत्र था? Option A Ravan, option B Vibhishan. इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन ए सही है, मेघनाथ रावण के ही पुत्र थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मेघनाथ की पत्नी का क्या नाम था? Option A Sulochana, option B Mandodari. इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन ए सही है, मेघनाथ की पत्नी का नाम सुलोचना था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, sita का अपहरण किसने किया था? जो राम की पत्नी थी sita माता, उनका अपहरण किसने किया था? Option A Ravan, option B Vibhishan. इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन ए सही है, रावण ने sita माता का अपहरण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, राम के बड़े पुत्र का नाम बताओ। Option A Lav, option B Kush. तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन ए सही है, राम के बड़े पुत्र का नाम लव था और छोटे पुत्र का नाम कुश था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रामचरितमानस में कितनी चौपाई लिखी गई हैं? ये तुलसीदास के द्वारा लिखित है, तो इसके ऑप्शन ए में है 9388 या फिर 9384। तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन ए सही है, रामचरितमानस में कुल मिला के 9388 चौपाई लिखी गई हैं। तो ये थे क्वेश्चन। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार।